क्या होता था यहां गुर्कुल चलते थे गुर्कुलों में विद्यार्थी पढ़ते थे और विद्यार्थी 20 साल तक 25 साल तक भ्रह्मचरिका पालन करते हुए सिख्षा ग्रहन करते थे संसकार मिलते थे और वो संसकार लेकर समाज में जाते थे उन्हीं संसकारों से संस्कृति बनती थी और वही संस्कृति भारतिय संस्कृति कहलाती थी रिशी थे मुनी थे बड़े-बड़े ग्यानी थे महत्मा थे वो गुरुकुलों को चलाया करते थे और सारे के सारे गुरुकुल जो चला करते थे उनमें वेदों का अधियन पुराणों का अधियन उपनिशिदों का अधियन जो भारतिया ग्यान है जो भारतिया मनीशा है उ अंग्रेज़ों के जमाने में उन सबको उसने ईल्लीगल गोशित किया गैर कानूनी और उसने संस्क्रिष भाषा के मान Archives कोई भी गुरकुल छलेगा उसको अंग्रेजी सरकार माननिता नहीं देगी तो माननिता किसको देगी अंग्रेजी के माध्यम से जो कॉन्वेंट स्कूल चलेंगे उनको अंग्रेजी सरकार्मान निता देगी और उसके लिए बाकाइदा उसने कानून बनाया उस कानून का नाम है इंडियन एजुकेशन एक्ट